नमस्कार, जय हिंद। समय हो चला है देश और प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों का। भारतीय नौसेना के बेड़े में शामिल हुआ आईएनएस मोरमुगाओ। भारत जोड़ो यात्रा में पायलट के समर्थकों की नारेबाजी। राहुल गांधी के फैन हुए बीजेपी के कार्यकर्ता। प्रेग्नेंट पत्नी को तलाक देने के लिए रची खौफनाक साजिश। भारतीय क्षेत्र में घुस आया पाकिस्तानी ड्रोन। उद्घाटन से पहले ही ढह गया तेरह करोड़ की लागत से बना पुल। कोट्टायम के कई इलाकों में फैला H five N one virus, हजारों पक्षियों को मारने के आदेश। कोरोना से ठीक हुए मरीजों में हार्ट अटैक और मौत ज्यादा होने की बात गलत। लाश का इलाज करता रहा अस्पताल, चौदह लाख का बनाया बिल। कैथल में सिपाही पेपर लीक मामले में चार आरोपी गिरफ्तार। महेंद्रगढ़ केंद्रीय सहकारी बैंक की तिजोरी से 19 लाख रुपए गायब। हरियाणा पूर्व सीएम हुड्डा की बढ़ सकती है मुश्किलें। भारतीय नौसेना के बेड़े में शामिल हुआ आईएनएस मोरमुगाओ, जो कि मिसाइल और रॉकेट लॉन्चर से लैस है। भारतीय नौसेना के लिए आज का दिन ऐतिहासिक है। आज P fifteen B stealth guided missile विध्वंसक आईएनएस मोरमुगाओ नौसेना में शामिल किया गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की उपस्थिति में आईएनएस मोरमुगाओ को मुंबई के नौसेना डॉकयार्ड में नौसेना का हिस्सा बनाया गया है। मोरमुगाओ का डिजाइन भारतीय नौसेना के स्वदेशी संगठन ने तैयार किया है। इसका निर्माण Mazagon dock ship builders limited Mumbai ने किया है। आईएनएस मोरमुगाओ की ये है खासियत। जानकारी के अनुसार गोवा के ऐतिहासिक बंदरगाह शहर के नाम पर इसका नाम इसका नाम मोरमुगाओ रखा गया है। इसी दिन पुर्तगाली शासक से गोवा की मुक्ति के 60 साल पूरे हुए थे। रक्षा मंत्रालय के मुताबिक आईएनएस मोरमुगाओ ब्रह्मोस और बराक एट जैसी मिसाइलों से लैस है। भारत जोड़ो यात्रा में पायलट के समर्थकों की नारेबाजी। कांग्रेस पार्टी की भारत जोड़ो यात्रा आज सुबह राजस्थान के कलाखो दौसा से शुरू हुई। यात्रा में शामिल कुछ युवक सचिन पायलट जिंदाबाद और हमारा सीएम कैसा हो, सचिन पायलट जैसा हो के नारे लगाते हुए नजर आए। राहुल गांधी के फैन हुए बीजेपी कार्यकर्ता। राजस्थान में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के अंतिम कुछ दिन बाकी हैं। राजस्थान में राहुल के समर्थन में कई इलाकों में खूब भीड़ देखने को मिली। यात्रा जब सचिन पायलट के इलाके दौसा में पहुंची तो बड़ी संख्या में लोग राहुल की यात्रा को देखने के लिए उत्साहित दिखाई दिए। सड़क पर भारी भीड़ के साथ ही आसपास के घरों की छतों पर लोग खड़े रहे। इसी बीच राहुल गांधी की यात्रा दौसा में बीजेपी दफ्तर के बाहर से भी गुजरी, जहां पर कई लोग राहुल की तरफ हाथ हिलाते हुए दिखाई दिए। कांग्रेस ने इस वीडियो को शेयर करते हुए कहा है कि बीजेपी के कार्यकर्ता राहुल गांधी के फैन हो गए हैं। प्रेग्नेंट पत्नी को तलाक देने के लिए रची खौफनाक साजिश। आंध्र प्रदेश से एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है।
यहाँ एक शख्स ने अपनी गर्भवती पत्नी को तलाक देने का बहाना खोजने के लिए उसे एचआईवी संक्रमित खून का इंजेक्शन लगवाया। ताड़ेपल्ली पुलिस ने एम चरण को उसकी पत्नी की ओर से शिकायत दर्ज करने के बाद गिरफ़्तार किया है। उसने एक झोला छाप की मदद से उसे एचआईवी संक्रमित खून का इंजेक्शन लगवाया था। पीड़िता का यह भी आरोप है कि उसका पति उसे लड़के को जन्म देने के लिए ज़ोर दे रहा था। भारतीय क्षेत्र में घुस आया पाकिस्तान ड्रोन, जवानों ने फायरिंग करके दिया मुँह तोड़ जवाब। पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। ताज़ा मामला पंजाब के गुरदासपुर ज़िले का है। यहाँ डेरा बाबा नानक में बीएसएफ की चंदू वडाला चौकी पर 250 मीटर की ऊंचाई पर भारतीय क्षेत्र में एक पाकिस्तानी ड्रोन देखा गया। हालाँकि भारतीय जवानों ने फायरिंग करके इस ड्रोन को वापस पाकिस्तान की तरफ़ खदेड़ दिया। आसपास के इलाकों में सेना का सर्च ऑपरेशन जारी है। उद्घाटन से पहले ही ढह गया तेरह करोड़ की लागत से बना पुल। बिहार मुख्यमंत्री नाबार्ड योजना के तहत 206 मीटर लंबा पुल बनाया गया था, लेकिन पुल का उद्घाटन नहीं हो सका। दिन पहले ही पुल के अगले हिस्से में दरार देखी गई। रविवार सुबह पुल का अगला हिस्सा ढह गया। यह पुल बेगूसराय से गुजरने वाली गंडक नदी पर बनाया गया था। कोट्टायम के कई इलाकों में फैला H five N one virus, हज़ारों पक्षियों को मारने के आदेश। केरल के कोट्टायम ज़िले के कई इलाकों में बर्ड फ्लू फैल चुकी है। ज़िले के दो पंचायतों में बर्ड फ्लू फैलने की सूचना मिलने के बाद अधिकारियों को प्रभावित इलाकों में से एक किलोमीटर के दायरे में लगभग आठ हज़ार बतखों, मुर्गियों और अन्य घरेलू पक्षियों को मारने का आदेश देना पड़ा है। कोट्टायम ज़िले के दो इलाकों में H five N one virus का प्रकोप है। बेनामी लेन देन कानून पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ समीक्षा याचिका। बेनामी लेन देन कानून को लेकर एससी के फैसले के खिलाफ केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने समीक्षा याचिका दायर की है। कोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि याचिका विभाग बेनामी लेन देन बेनामी लेन देन विरोधक को पिछली तारीख से लागू नहीं कर सकता है। बेनामी लेन देन निरोधक कानून को 2016 में लागू किया गया था। कोरोना से ठीक हुए मरीजों में हार्ट अटैक और मौत ज़्यादा होने की बात गलत, पटना एम्स की रिसर्च। कोरोना से ठीक हुए मरीजों में क्या हार्ट अटैक के मामले बढ़े हैं? क्या उनमें ब्लड क्लोटिंग की समस्या ज़्यादा आई है? कोरोना से बचने के बाद भी क्या की इन बीमारियों से मौत की संख्या बढ़ी है? इस तरह की अफवाहें कोरोना लहर के दौरान फैली थी। इनकी सच्चाई पता लगाने के लिए पटना एम्स ने स्टडी की है। इसमें डॉक्टरों ने पाया है कि कोरोना से स्वस्थ हुए मरीजों की बाद में जल्दी मौत की संख्या बहुत कम है। रिसर्च में शामिल चार सौ सत्तावन मरीजों में से सिर्फ़ 10 की मौत हुई है। इनमें भी मौत के कारण अलग अलग हैं। अब खबरें हरियाणा से। अंबाला हाईवे पर कोहरे से कोहराम, एक के बाद एक पंद्रह गाड़ियाँ टकराई, चार घायल। हरियाणा के अंबाला यमुनानगर सहारनपुर हाईवे पर कोहरे की वजह से बड़ा हादसा हो गया है। एक के बाद एक पंद्रह गाड़ियाँ एक दूसरे से टकरा गई। चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया है।
लाश का इलाज करता रहा अस्पताल, चौदह लाख का बनाया बिल। हरियाणा के सोनीपत में एक निजी अस्पताल पर लाश का इलाज करने का आरोप लगा है। मृतक के परिजनों का दावा है कि बिल बनाने के लिए अस्पताल शव का इलाज कर रहा था। उन उन्होंने ये भी कहा है कि अस्पताल प्रशासन ने उन्हें मरीज से एक बार भी मिलने नहीं दिया है। यह मामला 17 दिसंबर का बताया जा रहा है। कैथल में सिपाही पेपर लीक मामले में चार आरोपी गिरफ्तार। हरियाणा सिपाही पेपर लीक मामले में मामले में अन्य चार और आरोपी पुलिस के हत्थे चढ़ गए हैं। एसपी मकसूद ने बताया कि राजस्थान जिला अलवर के गांव दमरोली निवासी दारा सिंह, गांव नगत मेहता निवासी अमित, महेंद्रगढ़ के गड्डी रुठल निवासी अंकित, महेंद्रगढ़ के बिहाली निवासी विजय को काबू किया गया है। गन्ने का दाम न बढ़ने के कारण आंदोलन की राह पर किसान। भारतीय किसान यूनियन के पानीपत किसान भवन में प्रदेश स्तरीय बैठक का आयोजन किया गया। गन्ना आंदोलन के तहत गन्ने की फसल के दाम न बढ़ने के कारण किसान प्रदेश भर के शुगर मिल के बाहर 25 दिसंबर को सड़क जाम करेंगे। महेंद्रगढ़ केंद्रीय सहकारी बैंक की तिजोरी से 19 लाख रुपए गायब। बैंक मुख्यालय को तिजोरी से रुपए चोरी होने की सूचना 18 दिन बाद 12 दिसंबर को दी गई। इतनी देर से सूचना देने पर अधिकारी ने शाखा प्रबंधक को तलब कर दिया। केंद्रीय सहकारी बैंक अटेली शाखा की तिजोरी से उन्नीस लाख उनतीस हजार पाँच सौ रुपये गायब हो गए। शाखा प्रबंधक ने संविदा कर्मी तथा गनमैन पर शक जाहिर किया। हरियाणा के पूर्व सीएम हुड्डा की बढ़ सकती है मुश्किलें। हरियाणा पुलिस निरीक्षक भर्ती घोटाला, सरकार को एचसी ने जांच के लिए दिया दो महीने का वक्त। पुलिस निरीक्षक भर्ती घोटाला 2009 में पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने हरियाणा सरकार को बड़ा झटका दिया है। कोर्ट ने सरकार की जांच के लिए समय बढ़ाने की मांग को खारिज कर दिया है। साथ ही हरियाणा सरकार को दो महीने में जांच पूरी करने के लिए कहा है। हाईकोर्ट के इस आदेश के बाद पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा की मुश्किलें बढ़ सकती है। आपको बता दें कि 29 जुलाई 2008 को भर्ती का निकला था विज्ञापन। 2009 में भर्ती में कथित धांधली का हुआ था खुलासा। अब सरकार को दो महीने में पूरी करनी होगी जांच।